कौन सार हिजग होगा जो दुनिया से सबसे पहले उठा लिया जाएगा तो जनाब हम आपको बताते चलें कि यह खर्भूश के बच्चे और यह बर्व तरीके से इंज्जाए करते हुए यह खर्वा है इंका गाजर हो या फिर शलगम यह बड़े बर्व तरीके से खाते हैं और दोस्तों आज हम आप को बताएंगे कि यह किस तरीके से इनकी इफाज़त की जाती है तो इफाज़त यह है कि जो इत्षान को दोई दी जाती है वही से में इसको दी जाती है और यह बिलकुल खुश रहते हैं और वो है जिनाब के शैद जो है सबसे पहले दुनिया से उठा लिया जाएगा